नमस्कार बच्चों मैं निहासे नौभारती परिवार्द में एक बार फ्रे आपका हार्दिक स्वागत करती हूं अभिननन करती हूं और आशा करती हूं कि हमारा यह जो चैनल है आपकी आफशक्ताओं वो पूरा कर रहा है आपकी पढ़ाई में अथा आने वाली प्रतियों क प्राप्त कर सकें तहीं दिल से प्राप्ता करती हूं आपके लिए और इसी प्राधना को बरकरा रखती हुए हम हमारे प्रकरण को आगे बढ़ाते हैं जिन में हम पढ़ रहे थे स्वरों का वर्गीकरण और आज हमारी बारी है व्यांजनों का वर्गीकरण पढ़ने में से पहले हम एक बार साधरन जो शब्दों उसका वर्गी ग्रिन किया जाता है साधरन जो उसका बाटा गया है किस प्रकार से बाटा गया है आई है हम देख लेते हैं एक बार उनको आज हम क्या पढ़ने वाले हैं व्यंजन व्यंजनों का वर्गी ग्रिन ठीक है तो व्यंजन ह हमारे कितने होते हैं तर्थिस व्यांजनों की संग्या कितनी होती है तर्थिस कौन-कौन से कह ख ग घ घ च च ज ज ज और यह त ठ ठ द घ त ठ द ध और न प फ व और म ठीक है यह हमारे नौर्मल तरीके से अगर हम देखें साधरन तरीके से तर देखें तो व्यांजनों का वर्गीतर होता है इनकी अलावा पे तुछ होते हैं जिन में हैं य र-ल-व श श स ह फिर श त्र श अर यह ठीक है यह हमारे कितने हो निवे दिखें पांच पल्श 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 पन्दरा पल्श प्च्चिस पच्चिस पतिस और RH तीस यह वाला वल हमारे अलग कर दीजिए इसको बात में देखें लेकिन आप जो हमारे पास ये वर्गीकरण आया है इनको सावाने शब्दों में अगर हम देखें तो इन सभी को काँ से यहां तक इन्हें कहते हैं इस पर्ष वेंजन क्या कहा जाता है इन 25 वेंजनों को कहा जाता है इस पर्ष वेंजन अब क्यों कहा जाता है इस पर्ष वेंजन देखें जब हम इन वेंजनों का उच्चारण करते हैं तो इन वेंजनों का उच्चारण करते समय वायू जो होती है वो हमारी मुख के किसी ना किसी भाग से टकलातर के बाहर आती है वायू हमारे मुख के किसी ना किसी भाग से टकलातर के बाहर आती है इस पर्ष करते भी बाहर आती है छूकर के बाहर आती है इसलिए इने क्या कहा जाता है इस पर्ष विंजन कहा जाता है तो इन्हे कहते हैं कंठिये, उचाने करके देखिए क, ख, ग, घ, उंग, हमारा यह कंठ है काकल्य है, यहां से हमारे धनी आ लिए, यह जहें से टकराती है, बाई यह मुक से बाहर आ लिए, इसनी इंको क्या जाता है, कंठिये विंजन, कहा जाता है, आप एक पार फिर उचानेट करके देख सकते हैं क, ख, ग, घ, ग, हमारी इस तंत्री पर जोड पढ़ रहा है इस तंत्री पर क्या पढ़ रहा है? वजन पढ़ रहा है इसलिए क्या हो जाए हमारे कंटें फिर जो च वार नाता है तालवे आप क्यों के तालवे? उस चानेट करके देखिए च, च, ज, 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 इया दुबारा बढ़िए च, च, ज, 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 इया आपका जो आपने विक्स का एड देखा होगा उस विक्स के एड के अंदर हमारी जीब के उपर यह जो हिस्सा होता है ज, ज, एसे लड़ता हक़ा होगा अपना के देखिए और इससे कोई किया है इस खराब करता है तालू कहा जाता है क्या जाता है ज, वाय, ज, ज, हमारी इसी भाव को छूती भी भाहर आती है तालवयेखेंजन च, पहर आता है त, थ, द, ध, ध, ध,न था अब हम और यह होता है यह सक्तोच नों पूसे जाते है कि कव वर्ग के 5 मर्ण का ऊचारंड कीजिए जरोग का उचारण कीजिये हम तीनों को एक जिसा कर देंगे तो खमें नौकरी को जो मट जाए तो जो है यह अधने होता है अब यह मुझभन्य क्या होता है देखिए उचारण करिए पहले उचारण कर करके देखिए अभी जीवा किस भापुस परश करिये त, ठ, ड, ध, ध, अपने इनका उचारण किया तो आग की जीवा हमारे मुख क्या जो उपर वाला हिस्सा है जीवा के उपर जो कठोर वाला हिस्सा है उस हिस्से को छीड़ी है उसी हिस्से को मुर्धा बहा जाता है और मुर्धा से हमारे यह वाला वर्द बना है इसलिए क्या खुडना reflecting जीवा को कौना चूराहिए हमारी जीवा हमारे दाटों को चूर हैं आगर वह दातों को बंद कर ले अब दातों को बन करके आप बढ़ने दातों को उपन करिये अब उपने उपन कर ऀये आप उर और पूंड़án कीजी दातों को आपको टच नहीं होने देना है बिना टच किए आप उच्छारान करके देखिया यह इन्वियंजनों का नहीं हो पाए ठीक है तो तवर्ष जो है कौन सा होता है दंत्य कौन सा होता है दंत्य फिर आता है पावल प फ ब भ म देखिये प्रतियों की परिक्षाओं में प्रिश्ण पूछा जाता है एक आपके ऐसे किसी बच्छे के होट में विकार है या उसकी होटों की आकरती सही नहीं है तो निम्न मेंसे किस वर्ष उचारण सही प्रकार से नहीं कर सकता है इसको अधर क्या आएगा पावर्ष यदि मैं खहूं कि आपके दाथों का दाथ तूट गए ठीक है आपके नहीं व्रध लोग उर्द की दान्त तूट जाते हैं तो वो कौन से वर्ध का उचारण्ड नहीं कर सकते हैं पावर्ध जो है वायू कहा से होती है मैं हमारे ओष्ट से इन्हेक क्या कहते हैं और क्या कहते हैं अब आता है हमारा यह्र लवर, क्या, रोजे की सित्दीव का चारण करके समयें, हमारे अंदर से वाइवारी है इनके उचारण में इतना समय इन में लगता है ना इतना ज्यादा समय नहीं लगता है उचारण करें देखिए य र ल व ठीक है नेक्स साथ ही श श स ह इन्हें कहते हैं क्या कहते हैं इन्हें इन्हें कहते हैं उश्वी वेंजन क्या किते हैं इन्हें ऊश में वेंजन क्यों कि यह जब हम इनका उचारन करते हैं तो इनका उचारन करते हैं हमारे मुख से गर्म वायू बाहरा लिए उश्मे का शब्दी मड़्श का होता है गर्म ठीक है उतायन करके देगे श-स-्ष-श-ष-ष-श-ष-भ इसलिए इसलिए क्या कहा गया ईूश्मोवेंजन, मुझष अधिजर दैंने कहते हैं क्या केता हैं इसलिए सेयूपत वेंजन इसके अलावा इसके अलावा हमारे यह अड़ है और अड़ है यहाँ पर ड़ है अगर आप इनके नीचे बिंदी लगा देते हैं तो यह गलत हो जाएगा यह हमारे इस पर्ष्वेस थे ऐस अगर बिंदी वाल केडते हैं इन्हें तारन जात भी कहा जाता है कि इनका उच़ान करते हैं हमारी जीभा वह फैका हुआ सवर देती है फैका हुई इह और होड़ है और और इन वाणों का उचारंट इन वेंजोनों का प्रयोग है वो गभी भी शब्द के प्रारंग में नहीं किया जाता है यह हमेशा शब्द के बीच में कामें दिये जाते हैं इन से हमारे शब्दों के शुरुआत हो सकती है जैसे दमरू, ढलिया, ठीक है, धकन, धाक लेकिन यह हमारे शब्दों के बीच में आते हैं जैसे पढ़ाई, यहाँ पर पढ़ाई नहीं है, पढ़ाई है, लड़ाई, चढ़ाई, ठीक है, कहने का ततपरेव समझें होंगे मेरा, इसकी अदावा अंग और अहाँ, यह दो और होते हैं, इन्हें कहा जाता है, अयोग वाँ, क्या कहा जाता है इन्हें, अयोग वाँ, इन्हें अयोग वाँ, क्यों कहा जाता है, क्योंकि यह दोनों जो है, यह ना तो स्वर में किने जाते हैं, ना व्यंजन में किने जाते हैं, इनका जो प् थालस थी अब हमाई सभलह लिए ग्यारा किितनी है है ग्यारा कितनी है उच्छ हर चार्ट हमारे उच्छ हो गए दो हमारे अयोग वहा हो गए पाँच और 6 हरे स्जाट चार्ट हमारे सिव स्टी तभी तहले हैं रहे थीक है तो गंठा कर लेते हैं एक बड़ इसकी टोटल कर लेते हैं पाँच और 1-6-6-4-10 10-4-14-14-16-16-18-18-18-18-20 दो, तीन, चार, पाँच हमारे हिंदी वर्णों में कुल वर्णों की संख्या कितनी है? 52 कितनी है? 52 अगर प्रिशन आता है और आपको विकल्प मिलते हैं 52, 33, 11 या कोई नहीं तो आपको उतर क्या होगा? 52 अगर आपको आप्षिन में 52 नहीं दिया हुए 44 दिया हुए तो आपको 44 पे ही टिक कर रहा है आई बात आपको समझ में तो यह हमने एक सामान्य परीचे देखा किसका व्याजनों का अब जिस प्रकार हमने स्वरों का वर्गी करेंट पढ़ाता च्छै प्रकार का ऐसे ही हम व व्याजन का सबसे पहला वर्गी करेंट जो आता है वो आता है द्वनी के अधार पर क्या आता है द्वनी के अधार पर इसे कंपन के अधार पर भी बोलते हैं इस आधार पर हमारे जो स्वर हैं वो स्वरी गेंजन जहें वो दो प्रकार के होते हैं अगोश और सगोश अगोश और सगोश जैसा कि आपको नान से पता पढ़ रहा है क्या ये दो वर्णों से मेरा है अधन गोश ठीक है अपर सर्दूर का मतलब क्या होता है नहीं अगोश का मतलब क्या होता है कंपन अधार जिन व्यंजनों का उचारन करते समय हमारी स्वर्तंत्रियों में कंपन नहीं होता है उन्हें क्या कहते हैं अगोश वियंजन कहते हैं ठीक है ऐसे ही अगर आप सगोश को बनाएं तो सगोश भी दो बनाएं दो शब्दों से मिलकर बनाएं सधन घोश अदर सधन घोशिश होले सधन घोश उसने uważ कि सधनन हो तो इसका उल्टा हो क्या हной कि जिन NICKips बनाएं हमारी सवर्द किल्थ हैं उन्हें क्या कहते हैर्ड सजभोशा उन्हें ठीक है अब हमारे समय अग्षवेंजन शहिता है ओस्तरों है उस जह संधिया होटी है 30 कितनी 31 कौन कौन से होता है देखिए देखिए यह कितने हैं 13 यह कितने हैं 23 प्रत्धवर्ग और जुत्यवर्ग प्लस या तीनो शरकाद अर्थार हमने वर्ग पढ़ेते कवर्ग तवर्ग और ठीक है तो प्रतेव वर्ग कितने वर्ग और हमारे वर्ग कितने हैं पाँट 10 3 इनकीται प्रतेव वर्ग का पहला दूसरा वर्ण पहला दूसरा वर्ण पहला दूसरा वेंजन और श श स इन्हें अग्रोश वेंजनों में सम्मिलित क्या है अब सघोश हमारे कौन कौन से हैं देखिए सघोश वेंजनों में आते हैं तृतिय चतुर्द और पंचम तीसरा चौथा पांचवा बचे क्या यह र ल और व यहां हमारा ह बच गया इसके अलावा सभी स्वर्भी हमारे क्या होते हैं सघोश होते हैं सभी स्वर्भी हमारे सघोश होते हैं देख लेते हैं कौन कोन से देखिए कर ख या आ गया बचा गया गः घअ फिर क्या उचा चा चा आ हगया ज, ज, और यह, फिर तर धा हो गया, क्या बचा, द, धा, और रणे, फिर तर धा हो गया, क्या बचा, द, धा, और न, ठीक है, पा बर तुमें भी पा और फा हमारा आ गया, क्या बचा, पा, पा, भा, भा, और न, ठीक है, और श, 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 क्या बचा, जाए और हमारे बचे अंतेज से बेंजना और 11 स्वर्ट ठीक है काउंसर ये देखे ग्यारा बारा तरीरा चोज़ा बनरा सोला सुत्रा ठारा उल्जी इस इस वाइट देज चौविस पच्चेश चुविस सब्सक्राइश अठाइश अठाइश इन तीस तीसो इज़तेश कित इतने वागों में, दो बाकों में, कॉन-कॉन से? सघोष और अघोष. अघोष ज्यानि, जिन में कमपन नहीं होता है वन हमारे अघोष हो गए, जिन में कमपन होता है वो हमारे सघोष हो गए, अघोष की संखिया 13, प्रति एक वर्ग का पहला और दूसरा वर्ण तथा श, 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 और स, यह हमारे अगोश विंजन में आते हैं पिर सगोश विंजन में हमारे गत्ती स्वर्ण आते हैं कौन-कौन से तीसरा, चौथा, पाचवा, तीसरा, चौथा और पाचवा इसके लावा यह लवा और यहां बचा सह और सारे के सारे स्वर हमारे सघोष वेंजनों के अंदर काउंट किये जाते हैं ठीक है अगला वर्गी करण जाता है हमारा दूसरा वर्गी करण आता है हमारा प्राण वायू के अधार पर किसके अधार पर प्रान वायू के आधार पर आधार प्रान वायू क्या होती है ओप्सीजन यहाँ पर इसका मतलब यह है कि हम वियंजन का उप्चानर करते समय कितनी वायू मुख से बाहर निकालते हैं कम मात्रा में या ज्यादा मात्रा में जब हम करको कम मात्रा में निकलते हैं तो उन्हें कहते हैं अल्फ प्राण और जब अधिक मात्रा में मुझ से वाई निकलती है उन्हें कहते हैं महा प्राण उन्हें कहते हैं महा प्राण वेंजल कहा जाता है ठीक है अब अल्फ प्राण में महा प्राण में क्या होता है देख अधिक ठीक है तो अल्पराण के अंदर हमारे कितने स्वर आते हैं कितने वर्ण आते हैं तीज कितने आते हैं तीज और जो हमारे महापराण है उसके अंदर आते हैं चौदा महा प्राण में 14 और अल्फर प्राण में कितने 30 अब कौन प्राण से हैं वर्द आपको पता है 1, 2, 3, 4, 5 ठीक है क्या होता है 1, 2, 3, 4, 5 पहला तीसरा पांचरा य, र, ल, और व और ग्यारा स्वर किसमें आते हैं हमारे अल्फर प्राण में बाकी क्या बचा देखिये 2 बचा 4 बचा 4 रगज़़श 6, 7 और 2 बचा ठीक है कितने हो गए 10, 11, 12, 12, 13, 14 ठीक है अब देखिये अल्फर प्राण यानि इनकำ उचलन टे समय हमारी प्राणवायू है वह कम मातरा में निकलती है जैसे ख, फिर ख को छोड़ दीजे, बुलिए ग, फिर घ को छोड़ दीजे, बोलती है ग, ठीक है फिर य, र, ल, व, और सारे के सारे हमारे स्वर, ठीक है ठ, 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 जो हमें जदा लगणा पड़ रहा है हमारी वायू जो है वो अधिक मातरा में बहार आ लिए इसलिए ने क्या कहा जाता है, महा प्राण विंजन कहा जाता है फिर तीन उश्या यह तालवी है, यह मुढणिया और दंतिया तालवी है, मुढणिया और दंतिया इसके अलाव हमारा हव हो गया ठीक है, तो यह कौन से थे प्राण वायू के आधार पर स्वरोगा वर्गी करण अंतिम होरा जो बचा है, वो है हमारा जो हमने थोड़तर पहले देखा था, सामाने जो वर्गी करण देखा था, उसे आधार पर हमारा यह वर्गी करण दिया गया है देखें, यह अंतिम वर्गी करण जो है हमारा, वो है उचारण और प्रियतनी के आधार पर इससे पहले हम पढ़ चुके हैं कि इस पर्ष वेंजन उच्छ पर्ष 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 पर धर्षे भार आती इस पर्ष संगर्षी जह इस पर्ष भी होती है और संगर्ष भी करना पड़ता है वह वहsilा पांठ करता् fic प्रतएकवर्ग का पर अनुस्वार का प्रियोग किया जाता है किसका प्रयोग किया जाता है अंदस्वाल का प्रयोग यहां किया जाता है पिस संगर्ष हीन संगर्ष हीन हमारे दो होते यह और व इन्हें अर्दस्वर भी कहा जाता है इन्हें अर्दस्वर भी कहा जाता है आपने यह संदी की उधारण देखे होंगे छोटी क की जगे व ठीक है तो इन्हें क्या कहा जाता है और दुस्वर कहा जाता है फिर हमारी पार्श्विक पार्श्विक एंजिन के वल एक होता है ल जब हम ल बोलते हैं तो हमारी जीवा पीछे की और मुड जाती है इसलिए इसे क्या कहा जाता है पार्श्विक एंजिन कहा जाता चंट करेंद्चे में यह मारी जीवा में रगण उत्पन होता है जैसे उस्छ्षिति विंजन के वारे में आपको पहले पताःशनल कि आड़य और अड़य जोते है उस्षिति विंजन होते हैं ठीक है ये ता हमारा विंजन का वर्गी करेंड कैसा लगा आपको वीडियो कमेंट करके जरूर बताईएगा और अगर आप तर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुए तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि हम जो जानका यार दे रहें वो आप तक पहुंचा सके और वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा फिर मिलेंगे नेक्स वीडियो में नेक्स पॉइंट के साथ नेक्स टॉपिक के साथ तब तक के लिए जैहिन जैभरत